जय हिंद साथियों, ctet एवं यूपी टेट एवं अन्य शैक्षिक परीक्षाओं में सीडीपी की जो पैडागोगी आती है उन्हीं के प्रश्न हम लेकर आए हैं और उन्हीं प्रश्नों को देखते हैं जो कि जुलाई में होने वाले ctet के पेपर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। तो आइए पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है दोस्तों, बाल विकास में अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन है इसके गर्भावस्था से किशोरावस्था, गर्भावस्था से बाल्यावस्था, गर्भावस्था से जीवन पर्यंत तक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गर्भावस्था से जीवन पर्यंत तक, क्योंकि मानव का विकास माँ के गर्भ से लेकर उसकी मृत्यु तक होता है, जीवन भर यह विकास चलता रहता है। अगला प्रश्न है, बाल मनोविज्ञान तथा बाल विकास में प्रमुख अंतर है। तो इसके ऑप्शन है अध्ययन पद्धतियों में अंतर, क्षेत्र में अंतर, कार्य में अंतर, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्षेत्र में अंतर। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, विकास का वही संबंध परिपक्वता से है जो उद्दीपन का है। ऑप्शन है परिवर्तन, प्रतिक्रिया, प्रयास, परिणाम। देखिए दोस्तों, विकास, बालक का विकास धीरे धीरे होता है। एक समय जब आता है तो बालक बहुत मजबूत हो जाता है, यानी कि परिपक्व होता है, मैच्योरिटी होती है। इसीलिए विकास का संबंध परिपक्वता से होता है। उसी प्रकार उद्दीपन, उद्दीपन का संबंध, उद्दीपन का संबंध प्रतिक्रिया से होगा। अगला प्रश्न है, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं। ऑप्शन है मूल प्रवृत्त्यात्मक, संरक्षित, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मूल प्रवृत्त्यात्मक, क्योंकि जब बालक पाँच छः वर्ष का होता है तो वह अपने एक्सप्रेशन यानी भाव मूल प्रवृत्ति के आधार पर प्रदर्शित करता है। जैसे भूख लगने पर वह रो देता है और कोई अच्छी वस्तु दिखा देने पर वह हंसने लगता है, ताली बजाने पर वह हंसने लगता है। यही मूल प्रवृत्ति होती है। अगला प्रश्न, तनाव और क्रोध की अवस्था है। शैशवावस्था, किशोर अवस्था, बाल्यावस्था, वृद्धावस्था। जब बालक 12 से 18 वर्ष की उम्र में होता है तो उसके अंदर बहुत ही तनाव और क्रोध उत्पन्न होता है। ये अवस्था होती है सॉरी, ये अवस्था होती है किशोरावस्था।
अगला प्रश्न है, शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं, यानी कि शारीरिक वृद्धि और विकास के रेशियो को क्या कहते हैं? इसके ऑप्शन है तत्परता, अभिवृद्धि, गतिशीलता, आनुवंशिकता। तो इसका उत्तर हो जाएगा अभिवृद्धि। अगला प्रश्न आता है, बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है। अच्छा शिक्षक, बालक, शिक्षण प्रक्रिया, विद्यालय। तो इसका राइट आंसर होगा बालक। पहले समय में बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु शिक्षक हुआ करते थे, बट जो मॉडर्न युग चल रहा, जो आधुनिक युग चल रहा है, उसमें मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु बालक को रखा गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास लंबवत न होकर वर्तुलाकार होता है, विकास क्रमबद्ध होता है, विकास निरंतर होता है, विकास मशीनी प्रक्रिया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा विकास मशीनी प्रक्रिया है। अगला प्रश्न, शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? इसके लिए ऑप्शन है सीखने की प्रक्रिया में तीव्रता, जिज्ञासा की प्रवृत्ति, अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति, चिंतन प्रक्रिया। जब बालक पाँच छः वर्ष का होता है तब वह सीख, तब उसमें सीखने की जो प्रक्रिया होती है वो तीव्र होती है और जिज्ञासा की, जानने की इच्छा भी होती है और वह न करे कि यानी कि अनुकरण द्वारा सीखने की उसमें आदत भी बहुत होती है, बट चिंतन प्रक्रिया उसमें नहीं होती है, इसीलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा चिंतन प्रक्रिया। अगला प्रश्न है, शैशव काल की अवधि है जन्म से एक वर्ष, दो वर्ष से तीन वर्ष, जन्म से तीन वर्ष तक, जन्म से दो वर्ष तक। इसका राइट आंसर हो जाएगा जन्म से दो वर्ष तक। अगला प्रश्न है, निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? ऑप्शन है विषय वस्तु को यंत्रवत याद करना, संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, बिना विश्लेषण के अवलोकन करना, अनुकरण एवं नकल और दोहराना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, यानी कि जो कॉन्सेप्ट होते हैं उनके बीच जो रिलेशन होते हैं उसकी खोज करना।
अगला प्रश्न है, शर्मिंदगी ऑप्शन है का संज्ञान से कोई संबंध नहीं, का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत प्रभावशाली है, के भाव को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में बारंबार पैदा करना चाहिए। इसका राइट आंसर होगा शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। अगला प्रश्न है, सृजनात्मक की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? कम परिज्ञानता, बोधगम्यता, अपसारी चिंतन, अतिसक्रियता, असतर्कता। तो इसका राइट आंसर होगा अपसारी चिंतन। अगला प्रश्न है, अधिगम कठिनाई से जूझते छात्रों की जरूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए? ऑप्शन है दृश्य श्रव्य सामग्रियों का इस्तेमाल, संरचनात्मक शिक्षा शास्त्रीय उपागमों का इस्तेमाल, व्यक्तिगत शैक्षिक योजना बनाना, शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग। दोस्तों आपको बता दें कि ctet के पेपर में कहीं भी कठिन, जटिल, याद करना, कंठस्थ करना, ये शब्द आ जाएं तो ये नकारात्मक माने जाएंगे। इसी प्रकार इस प्रश्न में जटिल शब्द दिया है, इसीलिए यही आंसर गलत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, अगला और अंतिम प्रश्न, जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? सांवेदिक, मूर्त, ये दोस्तों यहाँ पर मूर्त होगा, सांवेदिक, सांवेदिक, मूर्त, अमूर्त, अमूर्त, सांवेदिक, मूर्त, मूर्त, अमूर्त, सांवेदिक, अमूर्त, मूर्त, सांवेदिक। तो इसका राइट आंसर होगा सांवेदिक, मूर्त, अमूर्त। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए।